हेलो दोस्तों दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों अगर आपने हमारे व्यक्तिगत विभिन्नता पर आधारित शिक्षण वीडियो का पहला वीडियो नहीं देखा है तो दोस्तों आप उसे हमारी प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखिए, क्योंकि दोस्तों हमने परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण टॉपिक ही अपनी स्टडी के अंदर शामिल किया है। अब हम लेते हैं दोस्तों प्रोजेक्ट विधि, जिसका दूसरा नाम है प्रायोजना विधि। दोस्तों इसके प्रवर्तक थे किल पैट्रिक, और एग्जाम में दोस्तों बस यही पूछा जाता है प्रवर्तक, तो दोस्तों आप इसे ज़रूर याद रखिए। अब देखते हैं दोस्तों प्रोजेक्ट विधि के अंदर क्या है। प्रोजेक्ट एक समस्या मूलक कार्य होता है जिसको सामाजिक वातावरण में संपन्न किया जाता है। इसके अंतर्गत प्रत्येक छात्र को एक प्रोजेक्ट पूरा करना होता है। दोस्तों एक प्रोजेक्ट होता है वो बालक के सामने एक कोई समस्या होती है और प्रत्येक बालक के सामने ऐसी एक समस्या प्रकट की जाती है, समस्या दे दी जाती है और दोस्तों बालक उसे सामाजिक वातावरण के अंदर उसको हल करता है। और इसके माध्यम से दोस्तों जैसे इतिहास है, भूगोल है, हस्तकार्य में शिक्षा दी जाती है। तो दोस्तों ये थी प्रोजेक्ट विधि। अब हम लेते हैं दोस्तों खोज विधि, जिसका दूसरा नाम है ह्यूरिस्टिक विधि। दोस्तों इसके प्रवर्तक थे आर्मस्ट्रॉन्ग। इसके अंतर्गत विद्यार्थी खोज द्वारा स्वयं सीखता है, विज्ञान व अनुसंधान में उपयोगी। दोस्तों ये विधि मंदबुद्धि बालकों के लिए अनुपयुक्त है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर खोज व अनुसंधान जैसी घटनाएं आती है, तो दोस्तों वह प्रतिभाशाली बालक ही कर सकता है। यह थी दोस्तों खोज विधि या ह्यूरिस्टिक विधि। आगे हम लेते हैं दोस्तों बेसिक प्रणाली। इसके प्रवर्तक थे हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, और उन्होंने कहा कि बेसिक प्रणाली के अंतर्गत निःशुल्क जीवन व्यापन हेतु हस्तकला पर आधारित बुनियादी शिक्षा दी जानी चाहिए। दोस्तों महात्मा गांधी इस पक्ष में थे कि शिक्षा का उद्देश्य बालक को बेरोजगार ना रखना है, अर्थात शिक्षा का उद्देश्य है कि बालक पढ़ लिख कर कुछ ना कुछ रोजगार अवश्य कर सके। इसलिए दोस्तों शिक्षा में बुनियादी शिक्षा भी शामिल की जानी चाहिए। तो दोस्तों ये थी बेसिक प्रणाली। आगे हैं दोस्तों डेक्रोली विधि। इसके प्रवर्तक दोस्तों इस विधि के नाम से स्पष्ट है कि डॉक्टर ओविद डेक्रोली। दोस्तों इसमें इसके अंतर्गत बालक को रुचि क्षमता के अनुसार शिक्षा दी जाती है। दोस्तों जिस विषय में बालक की रुचि होती है और उसकी जो क्षमता होती है, जैसे मंदबुद्धि बालकों की क्षमता कम होती है, तो उसी लेवल से दोस्तों बालकों को शिक्षा दी जाती है। दोस्तों ये विधियाँ छोटी है, लेकिन दोस्तों इनके जो नाम है प्रवर्तकों के नाम, वही एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, तो दोस्तों आप उन पर ज़्यादा गौर कीजिएगा। आगे देखिए दोस्तों खेल विधि।
इसके प्रवर्तक है दोस्तों हेनरी केलवेल कुक। जैसे दोस्तों आप जानते हो खिलाड़ी का नाम है एक हेनरी या इंग्लैंड के खिलाड़ी का नाम है कुक, तो दोस्तों इसे आप याद रख सकते हो कि खेल विधि के जो प्रवर्तक है वह है हेनरी केलवेल कुक। इसके अंतर्गत बालकों को खेल खेल में शिक्षा दी जाती है, जैसे गत्ते के टुकड़ों पर कुछ शब्द लिखना, जैसे कूदना, बैठना आदि लिखकर उन्हें दूर दूर बिखेर दिया जाता है। बच्चा उठाकर उसी के अनुसार क्रिया करता है। दोस्तों इसमें क्या होता है कि जो शिक्षक होता है वह बालकों को एक गत्ता लेता है और गत्ते के टुकड़े पे जैसे कूदना, लिखना, बोलना ऐसे कुछ लिख के दूर दूर फेंक देते हैं। फिर बालकों को कहा जाता है कि आप उन्हें लेकर आइए और फिर उनको पढ़िए और पढ़ने के अनुसार उसी अनुसार क्रिया कीजिए। जैसे दोस्तों मान लीजिए गत्ते के ऊपर लिख दिया कूदना, अब बालक उसको देखेगा और टीचर्स के सामने कूद के दिखाएगा, तो दोस्तों टीचर्स को पता चल जाएगा कि बालक खेल खेल में सीख रहा है। तो ये थी दोस्तों खेल विधि। आगे है दोस्तों पर्यवेक्षित विधि। इसके प्रवर्तक थे डेजी मॉर्गन। इसमें छात्र स्वयं अभ्यास करता है और सीखता है। दोस्तों इसमें बालक जो है स्वयं अभ्यास करता है। यह दोस्तों मंदबुद्धि बालकों के लिए अनुपयुक्त विधि है, क्योंकि मंदबुद्धि के बालक है जो खुद अभ्यास नहीं कर सकते। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।